हेलो एवरीवन, मैं Rekha Kushwaha. अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Unacademy पर, जो आप लोगों के upcoming all teaching exams like S D triple S B, N V S, K V S, C TET 2019 की प्रिपरेशन को बेस्ट टू बेस्ट बनाने में आप लोगों की हेल्प करेगा। सो जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और अपनी प्रिपरेशन को बेस्ट बनाइए मेरे साथ। तो स्टार्ट करेंगे लेसन आज का content. So welcome to Aimforteaching. यहाँ पर आप लोगों के सामने ऑल ऑफिशियल लिंक है Aimforteaching से जुड़ने के लिए, सभी लिंक से जुड़ें और Aimforteaching को पॉजिटिव सपोर्ट दें ताकि आप लोगों के सामने ऐसे ही रेगुलर अपडेशन के अकॉर्डिंग सारा के सारा कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड होता रहे। मेन लिंक है यहाँ पर हमारा Telegram Group, जिसका लिंक आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप किसी भी teaching exam की तैयारी सीरियस तरीके से कर रहे हैं तभी आप ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को दो ग्रुप मिलेंगे, एक हमारा Aimforteaching का ग्रुप होगा और एक होगा हमारा Unacademy का। दोनों ही ग्रुप को एक साथ ज्वाइन कीजिए क्योंकि दोनों ही ग्रुप में हम अलग-अलग तरीके से अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे हैं as a notification, as a PDF, as a text content के अकॉर्डिंग, और सारे के सारे नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पर अवेलेबल होंगे। सो जल्द से जल्द ज्वाइन करें इन्हें भी और कंटिन्यू कीजिए अपनी प्रिपरेशन को। अपना सपोर्ट बताने के लिए और दिखाने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सो स्टार्ट करेंगे आज का कॉन्सेप्ट जो हमारा पर्टिकुलर Vocabulary सेक्शन को कवर करेगा आप लोगों की NVS Special की प्रिपरेशन को बेस्ट टू बेस्ट बनाने में। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, दो पोस्ट के मतलब एग्जाम डेट फाइनल आ चुकी है हमारे सामने। ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स मार्च को हमारे दो एग्जाम के पोस्ट के अकॉर्डिंग कवर होंगे एग्जाम। और सारे के सारा मतलब कि जो एक नोटिफिकेशन है ऑलरेडी मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ, वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सो, अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा सा बेस्ट बनाने के लिए अब हम आज के Vocabulary सेक्शन में सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को कवर करेंगे। और ये सिलेक्टेड टेन आप लोगों के सामने सिनोनिम और एंटोनिम होंगे जो आप लोगों के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में ऑलरेडी आ चुके हैं। सो कंटिन्यू करेंगे इसकी प्रिपरेशन को और बेस्ट टू बेस्ट बनाएंगे। सो स्टार्ट करेंगे, आगे बढ़ेंगे अपने क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला है हमारा कमीशन। कमीशन सबसे पहला हमारा वर्ड है कमीशन, जिसका मतलब होता है दलाली। तो कमीशन के अकॉर्डिंग देखिए, कमीशन अगर हम कहें तो सबसे पहले तो आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर याद रखनी है, कमीशन की स्पेलिंग ऑलवेज मतलब तो नहीं कहूँगी बट किसी ना किसी एग्जाम में रिपीटेड हो जाती है। स्पेलिंग एरर के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है हमसे कमीशन वाला, तो ये चीज़ स्पेलिंग के अकॉर्डिंग याद रखेंगे। तो इसका मतलब होता है दलाली। तो दलाली का मतलब क्या होता है, देखिए जब हम काम कर रहे हैं किसी का बट उसमें अपना फ़ायदा ढूंढ रहे हैं तो वो चीज़ हमारी दलाली के अकॉर्डिंग आ जाएगी। मतलब कि जहाँ पर हम किसी का काम कर रहे हैं और उसके बदले हम पैसे ले रहे हैं तो वो चीज़ हो जाएगी हमारी कमीशन या दलाली के अकॉर्डिंग। अब इसको सिनोनिम के अकॉर्डिंग और अच्छे से क्लैरिफाई करते हैं। ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन का मतलब होता है एहसान करना। एहसान करना मतलब कि एहसान किया है हमने किसी के ऊपर, वो उस तरीके से हम मतलब कि सिनोनिम के अकॉर्डिंग कह सकते हैं, पर्यायवाची शब्द जिसे कहा जाता है ऑब्लिगेशन। एरन, एरन का मतलब होता है चापलूसी करना या अपना फायदा ढूंढना। दोनों ही तरीके से हम दोनों ही वर्ड्स को यूज कर सकते हैं, चापलूसी करना या अपना फायदा ढूंढना। एंटोनिम्स के अकॉर्डिंग देखिए, डिपोजिशन।
डिपोजिशन का मतलब होता है यहाँ पर अगर हम कहें तो बयान, मतलब कि हमारा कोई फ़ायदा नहीं है, हम दूसरों की मदद कर रहे हैं, तो वो चीज़ हो जाएगी हमारी डिपोजिशन। नेक्स्ट है हमारा वर्ड कॉम्पिटेंट। कॉम्पिटेंट का मतलब होता है सक्षम। कॉम्पिटेंट का मतलब होता है सक्षम, तो सिनोनिम्स के अकॉर्डिंग जानते हैं और अच्छे से। कैपेबल, कैपेबल मतलब कि एक जो हमारे अंदर कैपेबिलिटी होती है, एक क्षमता होती है, तो उस तरीके से हम कैपेबल वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। स्किल्ड, स्किल्ड का मतलब हो गया कुशल, मतलब कि किसी भी चीज़ के लिए हम किसी भी वर्क के लिए, किसी भी जॉब के लिए स्किल्ड है, मतलब कि कुशल है, योग्य है, तो उस तरीके से स्किल्ड का यूज़ कर सकते हैं। इनएफिशिएंट, इनएफिशिएंट का मतलब होता है अकुशल। अकुशल है हम उस मतलब कि किसी भी वर्क में ज़्यादा स्किलफुल नहीं है, मतलब कि ज़्यादा एबिलिटी नहीं है हमारी और हम उसमें ज़्यादा टैलेंटेड नहीं है, तो उस तरीके से हम इनएफिशिएंट को यूज़ कर सकते हैं। इनप्ट, इनप्ट का मतलब होता है अगर हम कहें तो अयोग्य, अयोग्य पर्टिकुलर इसका मीनिंग होता है अयोग्य, तो इनप्ट ऑलवेज याद रखना, इनप्ट को कई बार यूज़ किया गया है और ज़्यादातर ये जो इनप्ट वाला वर्ड है हमारा कॉम्प्रिहेंसिव वाले जो पोर्शन है इंग्लिश का वहाँ पर ज़रूर पूछा जाता है, तो ऐसे वर्ड्स को आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। ऑलरेडी मैं अगर देखा जाए Unacademy पर हमारा कोर्स है इंग्लिश का, जहाँ पर मैंने ट्रिक बता रखी है कि किस तरीके से आप लोग सिनोनिम और एंटोनिम्स को इजीली लर्न कर सकते हैं, तो वो लेसन आप देखिए Unacademy पर जाकर, तो क्या पता कुछ चीज़ें आप लोगों को अच्छे से सीखने के लिए मिल जाए और आप इजीली अपनी Vocabulary को स्ट्रॉन्ग कर सकें। नेक्स्ट है हमारा वर्ड डेसोलेट। डेसोलेट का मतलब होता है उजाड़। अब इसको और अच्छे से जानते हैं इस वर्ड के अकॉर्डिंग। सिनोनिम ब्लीक। ब्लीक और लोनसम हमारे दोनों सेम ही वर्ड है, बट थोड़ा सा ब्लीक को हम और अच्छे से जानते हैं। ब्लीक का मतलब होता है उदास, मतलब कि एक ऐसी जगह जहाँ पर हम उदास बैठे हुए हैं, हमारे आसपास कोई भी नहीं है, तो उस तरीके से ब्लीक हो जाएगा। लोनसम का मतलब होता है अकेलापन, और ये अकेलापन कैसे हो सकता है देखिए, अगर एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हम थोड़ा सा समझें, कोई विलेज है, कोई भी ऐसी जगह है, विलेज है, कोई ऐसा शहर है जो किसी ना किसी आ, मतलब कि डिजास्टर से तबाह हो गया है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है कि अकेलापन, सुनसान टाइप का मतलब कि वो जगह हो जाती है, तो वो चीज़ हमारी लोनसम के अकॉर्डिंग होगी। ब्राइट का मतलब होता है उज्जवल, इसका एंटोनिम है हमारा ब्राइट। ब्राइट का मतलब होता है उज्जवल। इनहेबिटेड, इनहेबिटेड का मतलब होता है बसा हुआ। तो उस तरीके से आप लोग एक दूसरे को कोरिलेट करेंगे तभी आप लोगों को सिनोनिम और एंटोनिम्स अच्छे से याद हो पाएंगे। नेक्स्ट है हमारा वर्ड ड्रियरी। ड्रियरी, ड्रियरी का मतलब होता है अगर हम कहें तो मतलब कि थोड़ा सा आ, मतलब तनाव में हम मतलब कि बहुत ज़्यादा सैड, उदास तरीके से हम कह सकते हैं उस तरीके से। सिनोनिम को देखते हैं, बोरिंग, बोरिंग तो कॉमन वर्ड है, ऑलवेज हर किसी को पता होता है बोरिंग टाइप का। डिप्रेसिंग, डिप्रेसिंग का मतलब होता है तनाव युक्त। एक होता है तनाव युक्त यानी कि तनाव से भरा हुआ, एक होता है तनाव मुक्त जो जिसके अंदर मतलब किसी भी हमारे माइंड में कोई भी तनाव नहीं है, तो वो चीज़ हमारी डिप्रेसिंग के अकॉर्डिंग आएगी। चीयरफुल, जहाँ पर हम बहुत ही ज़्यादा खुश हैं, हमारे पास मतलब वर्ड्स नहीं है किसी भी चीज़ को जाहिर करने के लिए, बहुत ही ज़्यादा हमारे पास खुशी है किसी ना किसी वजह को लेकर, कोई भी रीज़न हो सकता है उसके अकॉर्डिंग बहुत चीयरफुल हमारा मतलब कि आसपास का माहौल भी है कह सकते हैं, या हम खुद भी।
एक्साइटिंग, एक्साइटिंग का मतलब हो जाता है एक ईगरली तरीके से, एक उत्साह हमारे माइंड में, मतलब कि बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है, बहुत सारी चीज़ें मतलब कि खुशी के अकॉर्डिंग है, जिसे हम स्पीचलेस थोड़ा सा हम इसे को मतलब कि कोरिलेट कर सकते हैं। हमारे पास वर्ड नहीं है अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए, उस तरीके से एक्साइटमेंट का यूज़ कर सकते हैं। तो एक्साइटमेंट हो गया, एक्साइटिंग हो गया, कुछ भी। Then है हमारा वर्ड इंडिफरेंस। इंडिफरेंस का मतलब होता है उदासीनता। इंडिफरेंस का मतलब होता है उदासीनता। अब इसको भी और अच्छे से जानते हैं। सिनोनिम है इसका डिसडेन। डिसडेन है और डिसडेन का मतलब होता है नफरत। कोई हमसे या हम किसी से नफरत करते हैं, उस तरीके से उदासीनता हमारा कोरिलेट हो जाता है डिसडेन यानी कि नफरत से। डिसरिगार्ड, डिसरिगार्ड का मतलब होता है किसी को अपमानित करना या किसी का अनादर करना, मतलब हम उसे रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं, मतलब कि या तो रिस्पेक्ट कब नहीं देते हैं, जब हमें उससे नफरत होती है, किसी भी पर्सन से हो गया या किसी भी ऐसी ऑब्जेक्ट से जो हमें पसंद नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग हम अनादर कर रहे हैं। ऐसे ही सॉरी एंटोनिम के अकॉर्डिंग देखिए एस्टीम। एस्टीम का मतलब होता है आदर, सत्कार करना, किसी को मान सम्मान देना, किसी की इज्जत करना, तो उस तरीके से एस्टीम हो जाएगा। रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट तो बहुत कॉमन वर्ड है, पता ही होता है, सम्मान। Then है हमारा वर्ड मैटरलिस्टिक। मैटरलिस्टिक मतलब कि भौतिकवाद। भौतिकवाद तो देखते हैं इसका मतलब एक्चुअल में क्या होता है। सिनोनिम यहाँ पर ग्रीडी दे रखा है। एक ग्रीडी जो कॉमन वर्ड है हमारा लालच, बट यहाँ पर ग्रीडी का मतलब वो नहीं होगा लालच के अकॉर्डिंग। तो इसे हम थोड़ा सा कोरिलेट करते हैं, मतलब समझते हैं। पहले हम प्रोफेन को समझते हैं, फिर उसके बाद हम ग्रीडी पर आएंगे। प्रोफेन का मतलब होता है अपवित्र करना, अपवित्र करना। तो ऐसे ही जो ग्रीडी है एक्चुअल में इसका मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ हमारे लिए शुद्ध नहीं होती है, मतलब कि हम हमारी जो चाहत है, जो हम मतलब कि हमारे पास ऑलरेडी है वो चीज़, और फिर भी हम उसके लिए आ, मतलब कि हम चाहते हैं कि हमें और मिल जाए और मिल जाए, मतलब वही सेम चीज़ है लालच के अकॉर्डिंग ही, बट लालच एक अलग वर्ड हो गया और यहाँ पर इसको थोड़ा सा मतलब जो भौतिकवाद है मैटरलिस्टिक, इसको थोड़ा सा कोरिलेट करना आपको पता होना चाहिए। प्रोफेन हमारा अपवित्र करना या अपवित्र होना उस तरीके से हो गया, अशुद्ध कह सकते हैं। अनग्रीडी, जहाँ पर हमारे अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है, हम खुश हैं, जो भी हमारे पास सफिशिएंट है, इनफ है, हम उसमें खुश हैं, तो उस तरीके से अनग्रीडी हो गया। स्पिरिचुअल होता है हमारा धार्मिक, धार्मिक तरीके से, मतलब कि एक धर्म के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं, ना तो हमें ज़्यादा मतलब एक जो लाइन बोलते हैं मोह माया वाला जो वर्ड होता है उसको हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते, तो वो चीज़ हो जाएगी हमारी स्पिरिचुअल। Then है हमारा पैरामाउंट। पैरामाउंट एवरी Teaching exam में रिपीट होता है ये वर्ड, और कई बार तो सिनोनिम और एंटोनिम्स के अकॉर्डिंग भी पूछा जा सकता है। तो पैरामाउंट का मतलब होता है ऊंचे दर्जे का। सिनोनिम के अकॉर्डिंग देखिए आउटस्टैंडिंग, देखा होगा आप लोगों ने, मतलब रिमार्क देते हैं हम किसी को गुड, वेरी गुड, एक्सीलेंट, तो जो आउटस्टैंडिंग होता है वो बहुत ही ज़्यादा अप्रतिम, जैसे शुद्ध हिंदी में अप्रतिम वर्ड यूज़ करेंगे, आउटस्टैंडिंग बहुत ही ज़्यादा मन को लुभाने वाला, मन को बहुत ही अच्छा लगने वाला।
प्रीडोमिनेंट, प्रीडोमिनेंट का मतलब होता है यहाँ पर अगर हम कहें तो सर्वाधिक, सर्वाधिक या सर्वश्रेष्ठ जिसे हम कह सकते हैं, और सुपर से भी ऊपर जिसे हम थोड़ा सा वर्ड यूज कर सकते हैं, सुपीरियर भी हो सकता है, मतलब कोरिलेट ही है ये सारे वर्ड एक दूसरे से। एंटोनिम देखिए अनइम्पॉर्टेंट, अनइम्पॉर्टेंट मतलब अनावश्यक या हमारे लिए ज़रूरी नहीं है उस चीज़ को, मतलब कि हम कॉमन है हमारे लिए कि हाँ हमारे लिए अच्छा है नहीं है, हम इतना ज़्यादा उसको रिमार्क नहीं दे रहे। लास्ट का मतलब हो गया महत्वहीन, मतलब कि हमारे लिए उसकी इंपॉर्टेंस ही नहीं है किसी भी वस्तु की, किसी भी पर्सन की, तो उस तरीके से हम लास्ट कह सकते हैं इसको। Then है हमारा वर्ड रीडिली। रीडिली का मतलब होता है सहज से या सहज में, सहज में हम कहेंगे इसे। तो सिनोनिम के अकॉर्डिंग देखिए इजीली, इजीली का मतलब अगर हम कहें यहाँ पर एक फुर्ती कह सकते हैं। इजीली मतलब कि एक होता है बहुत आसान, बहुत सरल तरीका, तो फुर्ती भी कह सकते हैं। प्रॉम्प्टली का मतलब होता है तुरंत। एंटोनिम्स को समझते हैं। एंटोनिम डिफिकल्टी, डिफिकल्टी के अकॉर्डिंग अगर हम कहें तो ये चीज़ हो जाएगी हमारी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल या कठिन। और अनविलिंगली, अनविलिंगली का मतलब होता है बेमन या अनिच्छा, मतलब कि हम, हमारा मन नहीं है किसी भी काम करने का या कहीं जाने का, तो वो चीज़ हो जाती है हमारी अनविलिंगली। Then है हमारा वर्ड स्क्रूटाइनिजिन। स्क्रूटाइनिजिन देखिए जांचना होता है, स्क्रूटाइनिजिन मतलब कि टाइनिज कुछ भी, मतलब कि एक प्रोनाउंसिएशन के अकॉर्डिंग आप लोग देख सकते हैं इसे एक्चुअल में किस तरीके से पढ़ना मतलब कि होता है, तो इसका मतलब एक्चुअल में होता है जांचना। तो एनालाइज मनोविश्लेषण करना, यहाँ पर सिनोनिम दे रखा है, एनालाइज मनोविश्लेषण करना, चेक यानी कि निरीक्षण करना। फॉरगेट मतलब कि अनदेखा या भूल जाना किसी चीज़ को, हम ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, इग्नोर अनदेखा करना। Then है हमारा वर्ड सेंटीमेंट। सेंटीमेंट का मतलब होता है भावुकता, सेंटीमेंट का मतलब होता है भावुकता। तो यहाँ पर देखिए फीलिंग, फीलिंग्स का मतलब होता है महसूस करना या हम फील कर रहे हैं उस चीज़ को, जो भी दुख है, मतलब जो भी हमारे गेस्चर्स है उसके अकॉर्डिंग, चाहे वो खुशी के हो चाहे दुख के हो, उसे हम फील कर रहे हैं, तो उस तरीके से फीलिंग्स हो सकती हैं। पैशन भी हमारा उसी से कोरिलेट है, मतलब किसी चीज़ के लिए हम कुछ ज़्यादा ही पैशनेट हो जाते हैं, ज़्यादा ही पॉजिटिव तरीके से हम उसी किसी भी चीज़ से कोरिलेट हो जाते हैं, कनेक्शन हो जाता है, वो चीज़ हमारा पैशन हो जाएगा। एंटीपैथी, एंटीपैथी का मतलब होता है चिढ़ना, मतलब किसी चीज़ से हमें इतनी इरिटेशन होती है कि हम उसको देखना भी नहीं चाहते, तो वो चीज़ हो जाएगा हमारा एंटीपैथी। डिसलाइक मतलब कि नापसंद करना, तो उस तरीके से। तो ये थे आप लोगों के सामने सिलेक्टेड वर्ड्स जो मैंने कवर कर दिए हैं। ऑलवेज मतलब कि ऑलरेडी आ चुके हैं सारे वर्ड्स NVS में, और अगर आपको ऐसा लगता है कि और भी आप लोगों को चाहिए तो हम कंटेंट के अकॉर्डिंग कवर करेंगे। I hope कि ये लेसन आप लोगों के लिए, मतलब ये जो वीडियो है हमारी aimforteaching की मोस्ट मोस्ट हेल्पफुल रहे। So keep supporting and thanks for watching.